Hello friends, I am doctor kamla Upadhyay. आज का लेक्चर Insect collection के ऊपर ही बेस्ड है और आज हम इंसेक्ट को किन-किन इक्विपमेंट की हेल्प से कलेक्ट कर सकते हैं उसके बारे में हम जानेंगे। तो आइए शुरू करें। सो फ्रेंड्स, इंसेक्ट को कलेक्ट करने के लिए बहुत ही तरह के इक्विपमेंट बनाए गए हैं और वो इस वजह से क्योंकि उनका हैबिटेट अलग-अलग है। हैबिटेट से मतलब है कि वो जिन जगहों पे रहते हैं उस जगह के हिसाब से वो इक्विपमेंट बनाए गए हैं। तो यहाँ पे कुछ इक्विपमेंट के बारे में यहाँ पे लिखा गया है जो बेसिकली एंटोमोलॉजी में रिसर्च करने वाले स्टूडेंट इन्हें यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे insect nets. इसके बाद हम देखेंगे कि कौन से ब्रश यूज़ किए जाते हैं, किस तरह की क्लिप या forcep यूज़ की जाती है और किस तरह के ट्विग कटर यानी कि जो, अ, कलियाँ हैं उनको काटने के लिए जो कटर है या फिर कैंची किस तरह की यूज़ की जाती है। इसी तरह से aspirator का यूज़, axe, नाइफ और hammer का यूज़ कि किस तरह से ये कुल्हाड़ी, चाकू या फिर इस तरह hammer किसी से मारते हुए एक पर्टिकुलर उसकी लोकेशन को तोड़ना और वहाँ से इंसेक्ट को बाहर निकालना, इस तरह से। और इसके बाद हम देखेंगे किलिंग बॉटल्स का यूज़ किस तरह से जो इंसेक्ट को कलेक्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है और ये collection vials क्या हैं और hand lens का उपयोग किस तरह से एंटोमोलॉजी के रिसर्च स्टूडेंट करते हैं। इसी तरह से पेपर पैकेट्स और लिफाफों का यूज़ कैसे इंसेक्ट को कलेक्ट करने के लिए किया जाता है। साथ ही वो कौन से केमिकल्स हैं और कॉटन का यूज़ कैसे जो है इंसेक्ट को कलेक्ट करने में किया जाता है और वो किस तरह के traps हैं जिन्हें यूज़ किया जाता है इंसेक्ट को कलेक्ट करने के लिए। और साथ ही इसमें, अ, जो ट्रेज हैं और जो छन्नी है वो किस तरह की यूज़ की जाती है, ये हम सब आज के लेक्चर में जानेंगे। सो फ्रेंड, जो सबसे पहला इंसेक्ट कलेक्टिंग इक्विपमेंट है उसे कहेंगे insect net. और ये एंटोमोलॉजी के स्टूडेंट्स के बीच में और जो रिसर्च स्टूडेंट्स हैं उनके बीच में बहुत ही ज़्यादा लोकप्रिय है क्योंकि इससे इंसेक्ट को कलेक्ट करने में बहुत ही ज़्यादा आसानी होती है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ दो तरह के insect net आप लोगों को दिखाए गए हैं। पहला वाला जो है वो क्लॉथ बैग से बना हुआ insect net है और दूसरा नाइलॉन नेट बैग से बना हुआ insect net है। तो आप देख सकते हैं कि इस insect net में एक हैंडल है दोनों में ही और ये हैंडल बहुत ही ज़्यादा लाइट वेटेड है और इजीली ऑपरेटेड है। और इसके जो एंड में एक रिंग लाइक एक स्ट्रक्चर जो कि मेटल का ही बना होता है वो जुड़ा हुआ है और उसी से नीचे, अ, जो ये नेट बैग है या फिर क्लॉथ बैग है वो जुड़ा हुआ है। तो इस तरह का ये insect net होता है। और जो इसका आगे से जो हुप है यानी कि जो रिंग वाला जो हिस्सा है इसे आसानी से आप रिप्लेस कर सकते हैं अगर ये गंदा हो जाता है तो, क्योंकि इसमें जो है स्क्रू होता है, जो ये हैंडल है उसमें स्क्रू टाइप बना होता है, जिससे कि आप इसको घुमा के इसके अंदर फिट कर सकते हैं और आसानी से इसे घुमा के इसे निकाल सकते हैं। तो इस तरह से आप ये insect net को यूज़ करते हैं। तो इनमें भी अलग अलग वैरायटी है, क्योंकि ये जो नेट का जो शेप एंड साइज है ये डिपेंड करता है कि आपको किस तरह के वेजिटेशन से इंसेक्ट को कलेक्ट करना है। तो वो हम नेक्स्ट वाले स्लाइड में हम देखेंगे। यहाँ पर आपको aerial net दिखाया गया है। aerial net जो अभी मैंने आपको प्रीवियस स्लाइड में एक्सप्लेन किया, आ, कुछ ज़्यादा इसमें डिफरेंस नहीं है। इसमें सिर्फ जो इसका रिंग का जो चौड़ाई है उसमें डिफरेंस रहता है, क्योंकि इसकी चौड़ाई कुछ ज़्यादा रहती है और जो ये कपड़ा इसमें सिला जाता है उसकी भी थोड़ी सी लंबाई इसमें बढ़ जाती है। और जो ये aerial net है, इन्हें हवा में जो उड़ने वाले, ऊपर ऊंचाई पे जो उड़ने वाले जो इंसेक्ट हैं उनको कलेक्ट करने के लिए इसे यूज़ किया जाता है। और जो ये हैंडल है इसका इसमें जो लेंथ है वो काफ़ी रहती है, जिसकी वजह से आप काफ़ी ऊंचाई तक आप इससे हवा में उड़ने वाले इंसेक्ट को कलेक्ट कर सकते हैं। और बेसिकली जो बड़े बड़े से जो इंसेक्ट होते हैं like butterfly, dragon fly, moth, इनको आप इस नेट की हेल्प से कलेक्ट कर सकते हैं। आप देखेंगे कि जो insect नेट्स हैं उसमें ऊपर से चौड़ाई है और नीचे की ओर उसकी चौड़ाई कम होती जा रही है। तो इस इस स्ट्रक्चर का भी insect collection में बहुत ही ज़्यादा एक बेनिफिशियल यूज़ है, क्योंकि जैसे ही इसके अंदर इंसेक्ट आ जाते हैं तो आप देखेंगे कि नीचे की ओर चौड़ाई कम हो रही है, तो आप बाहर की ओर से इंसेक्ट को जब आपने कलेक्ट कर लिया है और उसके बाद आपको किसी कंटेनर में इसको ट्रांसफ़र करना है, तो बाहर से आप इस कपड़े में आप अपना हाथ मारते हुए उन इंसेक्ट को सबसे नीचे जहाँ पे इसकी चौड़ाई कम है बिल्कुल एंड पे उसको सेटल कर लेंगे और उसके अंदर फिर इस बैग के अंदर आप उस पर्टिकुलर कंटेनर को डालेंगे जिसमें कि आपको इंसेक्ट को कलेक्ट करना है। और कोशिश करेंगे, कोशिश करते हैं कि जो कंटेनर है उसका माउथ थोड़ी चौड़ा रहे और उसके बाद बाहर की ओर से बिल्कुल जो इसका जहाँ पे इसकी चौड़ाई बिल्कुल कम हो गई है उस एंड को बाहर से पकड़ते हुए इसको उल्टा उस कंटेनर के ऊपर झाड़ देंगे, जिससे कि वो सारे इंसेक्ट उस कंटेनर के अंदर आ जाते हैं। और उसके बाद आप अपने उस कंटेनर को बंद कर लेंगे और फिर आगे की प्रोसेस फिर करेंगे। चाहे आपको उसको किलिंग करना है या फिर आपको उसको इंसेक्ट को फेंट करना है, तो ये सारी प्रोसेस फिर आगे की आप करेंगे। तो इस तरह से जो aerial net है उनका यूज़ होता है। यहाँ पर आपको sweep net दिखाया गया है। Sweep net aerial net के जैसा ही है, सिर्फ डिफरेंस इतना है इसमें कि जो रिंग का जो चौड़ाई है वो बहुत ज़्यादा नहीं रहेगी और साथ ही जो हैंडल का जो लंबाई है वो भी बहुत ज़्यादा नहीं रहती है। और साथ ही जो इसमें बैग जुड़ा हुआ रहता है रिंग के साथ में, वो या तो मसलिन बैग होगा, मसलिन क्लॉथ बैग, या फिर क्लॉथ बैग होगा कॉटन का बना हुआ। तो इससे थिक वेजिटेशन में इंसेक्ट को कलेक्ट करने में आसानी होती है और बिल्कुल माइन्यूट इंसेक्ट वो भी इससे आसानी से कलेक्ट किए जा सकते हैं।
अगला जो insect net है उसे कहेंगे aquatic dip net और जैसा कि इसके नाम से ही पता चल रहा है एक्वाटिक यानी कि पानी, डिप यानी कि डुबा के, तो पानी में डुबा के आप इस नेट की हेल्प से पानी में रहने वाले जो इंसेक्ट हैं उनको कलेक्ट कर सकते हैं। तो उसका जो पिक्चर है वो यहाँ पे दिखाया गया है। आप देख सकते हैं कि जो इसका रिंग है वो गोल नहीं है, तो वो बिल्कुल डी के आकार में बना हुआ एक मेटल रिंग है और इसी के साथ में एक जो बैग जुड़ा हुआ है वो कपड़े का बना हुआ है और थोड़ी मजबूत बैग है। और साथ ही जो बैग की जो शेप है वो आप देख रहे हैं कि बेस पे भी वो डी के आकार में बना हुआ है और इसकी जो लंबाई है बैग की वो भी बहुत ज़्यादा नहीं है। तो और साथ ही इसमें एक हैंडल जुड़ा हुआ है इस डी के आकार के मेटल रिंग से और ये हैंडल भी इजीली आप इसको ऑपरेट कर सकते हैं। तो इस तरह से इस नेट की हेल्प से जो पानी में रहने वाले जो इंसेक्ट हैं या पानी की जो वेजिटेशन है उसमें रहने वाले इंसेक्ट हैं और जो सरफेस पे रहने वाले जो इंसेक्ट हैं उनको आसानी से कलेक्ट किया जाता है। अगला जो इंसेक्ट कलेक्टिंग इक्विपमेंट है उसमें ब्रश, forcep, ट्विग कटर और सीजर आते हैं। तो ब्रश, इसमें camel hair drawing brush number zero use किया जाता है और इस ब्रश की खासियत है कि आगे से थोड़ा पॉइंटेड रहता है और इस ब्रश की हेल्प से हम जो सॉफ्ट बॉडीड इंसेक्ट हैं उनको आसानी से कलेक्ट कर सकते हैं। तो इसकी प्रोसेस ये है कि उस ब्रश को पहले प्रिजर्वेटिव में सपोज सेवेंटी परसेंट अल्कोहल में उसको डुबा लिया जाता है और उसके बाद जो भी आपके इंसेक्ट हैं, सपोज हमें ड्रोसोफिला फ्लाई को हमें कलेक्ट करना है और हमने उसको इथराइज कर दिया है या उसे बेहोश कर दिया है, तो हम इस ब्रश को सेवेंटी परसेंट अल्कोहल में डुबा के फिर उस ड्रोसोफिला फ्लाई या एफिड को आसानी से उठा के उस प्रिजर्वेटिव में प्रिजर्व कर सकते हैं। इस तरह से ब्रश का यूज किया जाता है। फिर आता है इसका forcep. तो आप देखिए forcep यहाँ पे पिक्चर दिखाया गया है। तो forcep का जो आगे का एंड है आप देख रहे हैं थोड़ा सा बेंट है तो और आगे से थोड़ा सा चौड़ा है। तो इस तरह का forcep insect collection के लिए यूज किया जाता है। इसके बाद ट्विग कटर, ट्विग कटर का यूज हम वहाँ पे करेंगे जहाँ पे कि हमें उसके इंसेक्ट को उसके हैबिटेट के साथ ही उठा के लाना है और उसको लाइव हमें कल्चर करना है। तो इस तरह से ट्विग कटर की हेल्प से हम उस पर्टिकुलर ब्रांच को काट के हम सीधे उस ब्रांच को हम लैब में लाके उसको कल्चर कर सकते हैं। इसके बाद है सीजर। सीजर यानी कि कैंची। तो कैंची की हेल्प से भी हम जो इंसेक्ट है उसके हैबिटेट के साथ ही लाके या किसी उस पर्टिकुलर ब्रांच को या लीफ को काट के हम आसानी से जो इंसेक्ट है उनको कलेक्ट कर सकते हैं। aspirator एक बहुत ही अच्छा इंसेक्ट कलेक्टिंग इक्विपमेंट है। इसकी हेल्प से बहुत छोटे-छोटे इंसेक्ट जो बहुत ही ज़्यादा एक्टिव होते हैं उनको पकड़ने में आसानी होती है और इसकी हेल्प से हम सीधे जहाँ पे इंसेक्ट है वहाँ पे इस aspirator के यूज़ से आसानी से लाइव इंसेक्ट को कैच कर सकते हैं।
Aspirator भी कई तरह के होते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको दो तरह के aspirator यहाँ पे दिखाया गया है। ए बिल्कुल सिंपल टाइप ऑफ aspirator है और दूसरा स्लाइटली एडवांस है। तो सिंपल टाइप ऑफ जो aspirator है उसमें आप देखेंगे कि इसमें एक बेंट ग्लास ट्यूब है और उसी से जुड़ा हुआ रबर ट्यूब है। लेकिन जब ये रबर ट्यूब ग्लास ट्यूब से हम इसे जोड़ते हैं, उसके पहले यहाँ पे जॉइंट पे एक कपड़ा यहाँ पे लगा लिया जाता है, ताकि जब इसके माउथ पीस से जब अंदर की ओर हवा खींचते हुए उस इंसेक्ट को अंदर सक किया जाता है बेंट ग्लास ट्यूब के जरिए, तो वो इंसेक्ट माउथ के अंदर न जाए। उसको प्रिवेंट करने के लिए ये जो बेंट ग्लास ट्यूब है और रबर के बीच में एक कपड़ा लगा लिया जाता है। तो इसका मेन जो इसका प्रोसेस है वो यही है। और जो इसका एडवांस फॉर्म है, इसमें सीधे जब अंदर की ओर रबर ट्यूब की हेल्प से जब हवा के साथ में अंदर को हवा खींची जाती है माउथ पीस की हेल्प से, तो जो इसका ग्लास ट्यूब है उसकी हेल्प से वो इंसेक्ट अंदर ये ग्लास वायल में कलेक्ट हो जाता है। और इसका फ़ायदा ये है कि उस इंसेक्ट को कोई नुकसान नहीं पहुंचता है और आसानी से लाइव इंसेक्ट को कलेक्ट कर सकते हैं। और जो बहुत छोटे माइन्यूट इंसेक्ट हैं उसको कलेक्ट करने में इससे बहुत ही ज़्यादा आसानी होती है। अगला जो इंसेक्ट कलेक्टिंग इक्विपमेंट है उसमें एक्स, नाइफ और hammer का भी यूज़ किया जाता है। एक्स यानी कि कुल्हाड़ी, नाइफ यानी कि चाकू और hammer यानी कि हथौड़ी। तो इन सभी टूल्स का यूज़ इनके इनके फंक्शन के अकॉर्डिंग किया जाता है। जैसे कुल्हाड़ी है उसका यूज़ हम सपोज़ किसी रॉटन लॉग यानी कि सड़ा हुआ जो वो लकड़ी है या लट्ठा है उसके अंदर हमें ये महसूस होता है कि वहाँ पे कोई इंसेक्ट है और उसे हमें बाहर निकालना है, तो एक्स का यूज़ करेंगे। इसी तरह से नाइफ़ का भी यूज़ हम काटने के लिए, हम जहाँ पे कि हमें लगता है कि इंसेक्ट है वहाँ पे हम कट करके इंसेक्ट को निकाल सकते हैं। इसी तरह से hammer का यूज़ हम जो टर्माइट माउंड है उनको बाहर निकालने के लिए टर्माइट्स को इसका यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद जो सबसे इम्पॉर्टेंट इक्विपमेंट है इंसेक्ट कलेक्टिंग इक्विपमेंट, वो है किलिंग बॉटल। इसे cyanide bottle भी कहते हैं और इसका पिक्चर आप लोगों को यहाँ पे दिखाया गया है। आप देख सकते हैं कि जो cyanide bottle है या किलिंग बॉटल है, इसके बाहर से पॉइजन लिखा हुआ है। तो इस तरह की जो बॉटल्स होती हैं उसे सबसे पहले लेबल कर दिया जाता है पॉइजन करके, और जो ये अंदर इसके दिखाई दे रहा है इसमें सबसे नीचे वाली लेयर जो है वो साइनाइड की होगी और उसके ऊपर प्लास्टर ऑफ पेरिस रहता है। और सबसे ऊपर आप देख रहे हैं इसके जो माउथ पे वहाँ पे एक कॉर्क है। तो जो इसका माउथ है थोड़ा सा चौड़ा रहता है और जिन इंसेक्ट को आपको किल करना है, जिनको आपने मारना है, उनको इसमें ट्रांसफ़र कर दिया जाता है और थोड़ी देर छोड़ने के बाद वो मर जाती हैं। उसके बाद फिर उनको बाहर निकाल के उनको चाहे आपने प्रिजर्व करना है या फिर उनको आपने कुछ सन ड्राइंग या एयर ड्राइंग जो भी आपने उसको करना है, किसी भी तरह से आपको उसको प्रिजर्व करना है या स्टडी करना है, तो उसके बाद आगे की प्रोसेस की जाती है।
Insect collection के लिए collection vials का भी यूज़ किया जाता है और इन collection vials में जो इंसेक्ट हैं जो ऑलरेडी किल्ड हैं उन स्पेसिमेंट्स को प्रिजर्व किया जाता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो वायल है उसका यहाँ पे आपको पिक्चर दिखाया गया है। इस पिक्चर में आप देखिए कि जो इसका कैप है वो प्लास्टिक का बना हुआ है और स्क्रूड है। इसका मतलब कि इसके अंदर आसानी से जो किल्ड इंसेक्ट हैं उनको प्रिजर्व किया जाता है। इसके अलावा इन वायल्स का यूज़ कल्चर मीडियम इसके अंदर बना के डाल के और जो लाइव इंसेक्ट है उनको इसके अंदर कल्चर भी किया जाता है। उस केस में जो ये इसका हेड है वहाँ पे ये प्लास्टिक का कैप ना लगा के कॉटन लगा दिया जाता है, जिससे कि उनको एयर आसानी से मिलती रहे। इसके बाद है hand lens. Hand lens जो है एक बहुत ही अच्छा टूल है इंसेक्ट को माइन्यूटली एग्जामिन करने के लिए और hand lens ten X folding type उसको यूज़ किया जाता है। इस hand lens की खासियत ये है कि आप छोटे और बड़े दोनों ही तरह के इंसेक्ट को आप आसानी से स्टडी कर सकते हैं। इसके बाद है पेपर पैकेट्स एंड एनवलप्स। इनका यूज़ तब किया जाता है जब आप इंसेक्ट को फील्ड में आप उसे किल कर चुके हैं और उसके बाद आपको टेम्परेरीली उसको स्टोर करके अपनी लैब में लाना है, तो उस केस में इस तरह के पेपर पैकेट्स और एनवलप को यूज़ किया जाता है। और जो ये पेपर पैकेट्स हैं ये ऑयल पेपर के बने होते हैं और आसानी से ट्रांसपोर्ट करने में इनसे बड़ी हेल्प होती है इंसेक्ट को। और इसमें हम बेसिकली मॉथ, बटरफ्लाई और ड्रैगन फ्लाई इन इंसेक्ट को रख सकते हैं। इसके बाद है केमिकल्स। केमिकल्स के केस में 90% अल्कोहल प्रिजर्वेटिव के तौर पे जो है insect collection में यूज़ किया जाता है। इसके अलावा किलिंग एजेंट में बेंजीन या क्लोरोफॉर्म या ईथर इन्हें यूज़ किया जाता है। और कई बार ईथर की बहुत छोटा अमाउंट, एक ड्रॉप या उससे भी कम, जो इंसेक्ट है उनको फेंट करने के लिए यूज़ किया जाता है, ताकि आप उसको सेपरेट कर सके लैब में और उसके बाद अगर उनको फर्दर कल्चर करना है तो उसके लिए आप उसको यूज़ कर सकें। तो इस तरह से जो केमिकल्स हैं उनका यूज़ किया जाता है। इसके अलावा जो कॉटन है, कॉटन का यूज़ कई जगह जो है जो पर्टिकुलर कंटेनर है उसके माउथ को क्लोज करने के लिए किया जाता है। इसके बाद है traps. Traps में येलो पेन वाटर traps का यूज़ किया जाता है। जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में आपको बताया था पार्ट वन में कि जो येलो पेन ट्रैप है इसका नाम येलो पेन है, लेकिन जो पेन है उसका कलर येलो ही नहीं होगा, इसका कलर वो होगा जो उस पर्टिकुलर इंसेक्ट को अट्रैक्ट करता है। और इसके अंदर पानी भरा होता है और पानी में पानी होने की वजह से वो इंसेक्ट कलर की वजह से अट्रैक्ट होंगे और पानी में गिर जाते हैं। इस तरह से इंसेक्ट कलेक्ट किए जाते हैं। इसके अलावा पेट्रोमैक्स लैंप या टॉर्च, ये भी जो है काफ़ी यूज़फुल इक्विपमेंट है इंसेक्ट को कलेक्ट करने के लिए as a light trap.
कॉटन का यूज़ किल्ड जो इंसेक्ट हैं उनको एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र करने के लिए भी किया जाता है ताकि उनको कुछ नुकसान ना पहुंचे उनकी बॉडी को। सो लास्टली जो इंसेक्ट कलेक्टिंग इक्विपमेंट है वो है white tray and sieve tray. तो जैसा कि नाम से ही पता है कि ट्रे, इन ट्रेज में हम उस पर्टिकुलर हैबिटेट को उठा के ला सकते हैं और सीव ट्रे की हेल्प से हम उस मटेरियल को छानते हुए उसमें से इंसेक्ट को अलग कर सकते हैं। सीव यानी कि जो छन्नी, छन्नी की बात कर रहे हैं हम, यानी कि तो छन्नी की हेल्प से उस पर्टिकुलर हैबिटेट को जिसमें सपोज अगर मिट्टी में है तो मिट्टी को छानते हुए वो माइन्यूट से जो इंसेक्ट हैं उनको आसानी से हम, अ, कलेक्ट कर सकते हैं। या फिर Berlese funnel की हेल्प से जिसके ऊपर की ये सीव लगा हो उसमें उस हैबिटेट को डाल के और उस Berlese funnel का कनेक्शन पर्टिकुलर कंटेनर से कर दिया जाता है और उस कंटेनर में प्रिजर्वेटिव होता है और उस प्रिजर्वेटिव में ऊपर से वो इंसेक्ट जो है नीचे गिरते रहेंगे और उस प्रिजर्वेटिव में, अ, प्रिजर्व होते रहेंगे, जैसा कि इस फिगर में आप लोगों को दिखाया गया है। So friends, this is all about equipments for insect collection. I hope this lecture will help you in your studies. So be safe, make social distancing and always be happy. Thank you.